जहाँ उन्हें गोली मारी गई थी, वो एग्जैक्टली उसी जगह पे गिर रहे थे गोली खाकर, उनका हाथ एक्चुअल कटा और उन्होंने देखा कि उनका खून गिर रहा है। वो इतना बड़ा स्टार होने के बाद भी स्टार नहीं था, सेवक था।
नमस्कार, मैं हूं आशीष। मेरे साथ हैं multi talented director, film maker इम्तियाज अली, जिनके चेहरे पर एक अलग ही एक अलौकिक शांति, एक एहसास दिलाती है। लेकिन अपने फिल्मों में ऐसी कहानियाँ वो बुनते हैं कि जो आपके अंदर एक अलग हलचल पैदा कर देती है। और अब जब हम उनसे बात करें तो इस समय अमर सिंह चमकीला हर किसी के ज़ुबान पर, दिलों पर इस तरीके से उतर चुकी है कि शायद ही और किसी फिल्म ने हाल में वो मौजू पैदा किया हो। कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ आशीष, आप कैसे हैं?
बस आज तो हम मैच कर रहे हैं, शाम की वाइब भी मैच हो गई।
<laughs> आज हम दोनों एक जैसे ही लग रहे हैं। <laughs> अच्छा है कि आपने दाढ़ी रखी हुई है, वरना हमें ऐसा लगता है कि डबल रोल है।
बाय बाय। <laughs> थोड़े बाल और लंबे करने थे।
<laughs>
अमर सिंह चमकीला के पहले और अब रिलीज़ के बाद लाइफ में क्या परिवर्तन आया?
बहुत सारे लोग मैसेज कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं, अम, और वो कह कह रहे हैं कि ज़्यादातर लोगों को अच्छी लगी फिल्म, बहुत सारे लोग अच्छी बातें कह रहे हैं, बहुत सारे लोग शुक्रिया अदा कर रहे हैं। ये जो शुक्रिया अदा करने का जो जज्बा है ना, ये पहली दफ़ा इतने स्केल पर मैंने देखा है। मैं उन लोगों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इतना अपना समझा फिल्म को कि वो मेरा ही शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि यार अच्छा हुआ आपने ये फिल्म बनाई। तो बड़ी अच्छी फीलिंग है, बहुत खुशी की फीलिंग है। इस फिल्म, इस ये मेरे लिए अलग फिल्म भी थी, इसमें बहुत सारे रिस्क भी लिए, बहुत सारी चीज़ें पहली दफ़ा की, वो सारी चीज़ें अच्छी पड़ी, ऐसा सौभाग्य था कि लोगों को पसंद आई, तो इससे मुझे भी बहुत थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस मिला है।
एक जब बहुत बड़ा कोई अदाकार होता है या मेकर होता है तो उसके साथ एक बैगेज भी होता है। बहुत ज़्यादा लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि वो लगातार हिट दे या बड़ा काम करे, लेकिन वो बैगेज कहीं ना कहीं उसके ऊपर भारी भी पड़ता है। और उस बीच में इस तरह का रिस्क लेना कि लाइव सिंगिंग करवाना, अलग तरह की चीज़ें करना, हमेशा वो आप उसको अपने जो कन्विक्शन है उसके साथ कैसे आगे बढ़ते
आई थिंक हमारा काम जो है ना वो कन्विक्शन का नहीं है, हमारा काम है इंटरेस्ट का। हमें शौक़ होता है कुछ कुछ करने का, हमें इच्छा होती है कि ऐसा करें और कोई चीज़ ऐसी है कहानी कि इस तरह से कही जाए, इस तरह से मैं प्रस्तुत करूं, उसकी, उसका भी ना एक नशा होता है, उसका एक क्रेज़ होता है। लाइव सिंगिंग करेंगे, चलिए इसके लिए क्या करना पड़ेगा, कभी किया नहीं है किसी ने मगर हम करके देखते हैं, क्योंकि वो उस इंटरेस्ट की वजह से ना आप जितनी भी प्रॉब्लम्स आते हैं आपके रास्ते में आप उसको सॉल्व करने के तरीके ढूंढ लेते हो। तो मुझे लगता है कि प्रॉब्लम्स की ही वजह से सबसे अच्छे आइडियाज़ आते हैं। खास करके अमर सिंह चमकीला में प्रॉब्लम्स की वजह से हमने एनिमेशन लाया, बिकॉज़ हम एक छत को एक्चुअली टूटता हुआ और सौ औरतों को गिरता हुआ देखना नहीं चाहते थे, क्योंकि वो इतना एक अपने में क्रूर इमेज होता है ना, और हम नहीं चाहते थे कि उस समय कठोरता आए पिक्चर के नैरेटिव में। वो तो एक सेलिब्रेशन था, एक बहुत बड़ी चीज़ थी कि यार कोठा ढाऊ कलाकार है ये, तो ये हम औरतों के पेन को अगर देखते तो हमारा जो मज़ा है वो ख़राब हो जाता, तो इसको कैसे सॉल्व करें? तो हमने वो एनिमेशन का ज़रिया लिया। मैं किसी को ज़्यादातर कोशिश करता हूँ कि अपनी पिक्चर में स्मोक करता हुआ ना दिखाऊँ, सिगरेट पीता हुआ या बीड़ी पीता हुआ, तो उसको फिर हमने एनिमेशन में कॉमिक बुक स्टाइल में दिखाया, तो वो सोल्यूशन ढूंढा। फिर ये था कि पंजाबी सिंगर के ऊपर आप हिंदी फिल्म बना रहे हैं और आप चाहते हैं कि ये दुनिया भर में देखी जाए, तो ये कैसे मुमकिन होगा? तो इसके लिए सुपर्स डाले स्क्रीन पर। तो ये चीज़ें जो मतलब अगेन कृपा से अच्छी जा रही हैं, लोगों पर सही पड़ी जनता पर, वो किसी ना किसी प्रॉब्लम की वजह से आई थी और अब वही जो है ना उसका इस फिल्म का स्ट्रेंथ बन गई है। तो मुझे इससे थोड़ा मतलब हौसला अफजाई ज़रूर हुई है।
बड़ा सरियल भी एक वो भी इंसिडेंट है जिसमें कहीं मैं पढ़ रहा था कि वो दिलजीत ने वो तुम्बी बजा रहे हैं और हाथ से खून निकल गया और उसी जगह पे जहाँ पर चमकीला के को गोली मारी गई थी।
हाँ, वो बजा नहीं रहे थे एक्चुअली, हमने जो शूट किया था वो वाला सीन जहाँ पर वो गोली खा के गिरते हैं, ये वही जगह है दरअसल जहाँ पे चमकीला और अमरजोत का निधन हुआ था, जहाँ उन्हें गोली मारी गई थी। वो एग्जैक्टली उसी जगह पे अखाड़ा हो रहा था, उसी मकान से वो लोग निकल के गाड़ी में बैठ कर के उतनी दूरी पर आए थे, उतर करके आ रहे थे, एग्जैक्टली उसी जगह पर उनकी हत्या की गई थी। तो जब हम वो शॉट कर रहे ले रहे थे तो उनके हाथ में तुम्बी थी, दिलजीत के हाथ में। तो जब वो ऐसे गिर रहे थे गोली खा करके, उसकी एक्टिंग कर रहे थे, गिर रहे थे, तो उनका हाथ एक्चुअल कटा और उन्होंने देखा कि उनका खून गिर रहा है और उनको उनको ये उसी क्षण के अंदर ये फीलिंग हुई कि इसी जगह अमर सिंह चमकीला का एक्चुअल खून गिरा होगा।
तो कुछ ऐसे भी सीन्स हैं जिसमें वो जर्नलिस्ट उनसे बात कर रही है अमर सिंह चमकीला से, और वो देख नहीं रहे हैं।
जी। <laughs>
वो ये जो सीन आप गढ़ते हो उस पर क्या प्रोसेस क्या है, मैं समझना चाहता हूँ।
देखिए ये जो है ना, ये दरअसल हुआ था। ये बात, ये एक्चुअली चमकीला फिल्म में बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने लिखी हैं, वो इसलिए लिखी हैं क्योंकि वो वैसा हुआ था। मैंने जब उन लोगों से बात किया, जब उनके आसपास के लोगों से बात किया, तो ये सारी चीज़ें मुझे समझ में आई। फिर उन चीज़ों को मैं उठाता गया और उसको फिल्म में डालता गया। तो दरअसल ये हुआ था कि अमर सिंह चमकीला जब आए थे दिल्ली से, उन, उनसे उनका इंटरव्यू करने के लिए एक जर्नलिस्ट आई थी, जीन्स पहनी हुई पहना हुआ था, तो चमकीला उनको देख नहीं पा रहे थे, उनकी तरफ नहीं देख रहे थे क्योंकि आदी नहीं थे। तो फिर ये सारी डिस्कशन हुई थी दरअसल।
अपने नायकों के ज़रिए क्या वो जो क्वेश्चंस आपके जहन में चलते हैं वो आप उसका उत्तर पाना चाहते हो?
मुझे ऐसा लगता है, ये मैं जब लिख रहा होता हूँ और जब डायरेक्ट कर रहा होता हूँ तो फिर मुझे तब ये एहसास नहीं होता है। मैं एक्चुअली कैरेक्टर को ही फॉलो करता हूँ। मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरा कोई भी निशान, मेरी कोई भी निशानी मेरे पिक्चरों में आए।
मैं चाहता नहीं हूँ, मगर उस चीज़ को हंड्रेड परसेंट अवॉइड भी नहीं कर पाता हूँ।
और वो जो साउंड है जिसको हम म्यूज़िक भी कहते हैं, वो इतना इम्पोर्टेंस लेकर आता है आपकी फिल्मों में, वो कहाँ से, वो रुचि कहाँ से आती है इस फिल्म में?
आई थिंक पता नहीं क्या बात है, मैं ज़्यादा म्यूज़िक सुन भी नहीं पाता हूँ, मैं ज़्यादा म्यूज़िक नहीं सुनता हूँ। ऐसा भी नहीं है कि जब मैं काम कर रहा होता हूँ तो मैं, मैं म्यूज़िक सुनता हूँ। म्यूज़िक मेरे लिए ऐसा है कि अगर मैं सुन रहा हूँ तो बाकी काम छोड़ देता हूँ। मुझे म्यूज़िक को बनाने का प्रोसेस बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। उसमें हालांकि बनाता मैं नहीं हूँ, बनाते म्यूज़िक डायरेक्टर ही हैं, लिखते लिरिक्स राइटर ही हैं, बट इसमें शामिल रहना, क्योंकि मेरी आ, मतलब इन्वॉल्वमेंट इसलिए होती है क्योंकि मुझे मैं सेलेक्ट करता हूँ या देख रहा हूँ या या कहानी या ब्रीफ करता हूँ। तो उसमें धीरे धीरे अब जैसे रहमान हैं, रहमान सर हैं, वो मुझे अंदर बुलाते हैं कि नहीं तुम बताओ, तुम करो, इस तरह से ना, ताकि पिक्चर भी रहे, कहानी कहानी भी रहे म्यूज़िक में। तो वो मुझे बहुत पसंद आता है और म्यूज़िक को शूट करना मुझे बहुत पसंद है। इसी तरीके से हम लोगों ने ये जो गाना है नरम कालजा, जो कि था नहीं पहले स्कीम में, वो धीरे धीरे करके एक एक लाइन करके हमने पूरा गाना ही मतलब पाँच मिनट का बना दिया, जो कि आप अगर देखेंगे तो नैरेटिव का हिस्सा नहीं, उसके बगैर भी कहानी पूरी है, मगर वो हम लोगों ने अपने इंटेलिजेंस में, क्योंकि मज़ा इतना आता है और वो कहानी, वो बात भी इंटरेस्टिंग है कि औरतों को क्यों पसंद था चमकीला का गाना, तो वो बन बन गया। तो मुझे म्यूज़िक शूट करना बहुत अच्छा लगता है।
हर फिल्म में एक तो पंजाबियत कहीं ना कहीं वो नॉर्थ india वो है, और जर्नी वो एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा होती है। ये कुछ जैसे हम फिल्म अप्रिसिएशन जब पढ़ते थे तो ऑटिरिज्म एक होता था, एक डायरेक्टर का स्टाइल होता है, ये सिग्नेचर स्टाइल है इम्तियाज़ का। तो ये क्या वो अपने अंदर की जो वो जर्नी है वो सब उनकी फिल्मों के ज़रिए दर्शकों तक पहुंचाने की कोशिश?
नहीं, कोशिश नहीं है, कोशिश विपरीत है। कोशिश है कि ऐसा ना हो, वो जो ऑथर का कोई टच ना हो, मैं वो ना करूं, मगर वो आ जाता है। तो जैसा कि आपने कहा, जर्नीज, ट्रैवल, आई थिंक एक मिडिल क्लास या किसी भी क्लास के लोगों के लिए एक बहुत ही ऑर्डिनरीली एक्सेप्शनल चीज़ है कि हर आदमी गरीब या अमीर सफ़र ज़रूर करता है, ट्रैवल ज़रूर करता है। तो जब वो ट्रैवल करता है तो उसको अच्छा भी लगता है, उसको ऐसा लगता है कि वो अपनी इमीडिएट सराउंडिंग से निकल गया, कुछ नया होता है, कुछ नई चीज़ें आती हैं। और ये जो नयापन है ना, ये बहुत ड्रामेटिक क्वालिटी है। इसमें बहुत सारी कहानियाँ बनती हैं, दिमाग में भी आती हैं और आपके आसपास भी होती हैं। वो कहानियाँ फिल्म में आ जाती हैं। जब वो कहानियाँ फिल्म में आती हैं तो उनको शूट करने के लिए आप फिल्म फिर फिर ट्रैवल करते हो, जब आप ट्रैवल फिर से करते हो तो फिर नई चीज़ें होती हैं। तो ये आई थिंक ये कॉज एंड इफेक्ट होता रहा है मेरे साथ।
सेट से ऐसी कोई बात जो आपके दिल में अभी तक हो?
एक्चुअली मैं बहुत ज़्यादा प्रभावित और शुक्रगुजार उन लोगों का हूँ जो पंजाब के ज़िले हैं, यहाँ के जो गांव के लोग थे, इनसे मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस्ड हूँ। मुझे लगता है कि इतने अच्छे लोग मुझे ज़िंदगी में कहीं नहीं मिले हैं जिन्होंने मुझे अलाउ किया अपने घरों में शूट करने के लिए, और वो ख़ुद भी बाहर रहे ताकि वो हमारे बीच हमारे रास्ते में ना आ जाएं।
उनको ये भी नहीं पता था कि इस चीज़ का हम उन्हें कोई पैसा भी मिलेगा। और उन्होंने अपने घरों से हमें खाना खिलाया। अब उन लोगों को हम लोगों ने फिल्म में फ़ीचर किया। आप जो देखते हैं कि इतने सारे लोग हैं नरम कालजा में, इतने लोग डांस कर रहे हैं, या वो औरतें जो नरम कालजा के पहले अम, अ, गा रही हैं, वो सब अक्सर वो रियल लोग ही हैं, वहीं उसी उन्हीं घर के रहने वाले लोग हैं। तो हम जाते थे तो सिर्फ लोकेशन नहीं देखते थे, हम कहते थे बहन जी आप भी आ जाओ ना, आपको हम सूट देते हैं वो डाल करके आप आ जाओ, आप भी, मैं हम फिल्म में आएंगे, फिल्म में आएंगे, हाँ जी हाँ जी आप फिल्म में आओगे। उसके लिए वो इतने तैयार तैनात हुआ करते थे। फिल्म में आने की खुशी किसी को भी हो सकती है, बट दिलजीत दोसांझ है वहाँ पर और उसको डिस्टर्ब ना करने की वजह से उसके पास ही ना जाना, उसको कंफर्टेबल रखना, अपना घर है बट फिर भी जा कर के उसको नहीं अप्रोच करना कि जी मुझे एक फ़ोटोग्राफ चाहिए, ये बहुत बड़ी बात है। और ये सब जगह हमने देखा।
दिलजीत की और परिणीति की सबसे जो खास बात आपको लगी इस फिल्म को लेकर?
दिलजीत एक बहुत प्योर इंसान है, जो बहुत रिजर्व्ड हैं और शाई हैं, और वो फील ज़्यादा करते हैं, बोलते कम हैं। ये बात मुझे बहुत अच्छी लगती है उनकी। और मुझे लगता है कि परिणीति की सबसे अच्छी बात यह है कि वो बहुत ही, जब आप उनसे बात करते हैं तो बहुत आसानी से, बहुत फरावानी जिसको कहते हैं ना, उससे वो बात करती हैं। So you get very friendly with her very fast, then she has that quality.
अमर सिंह चमकीला की इस कहानी की या उन शख्सियत की जो अब हमारे बीच में, सबसे ऐसी कोई बात जो आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित की हो?
कि वो इतना बड़ा स्टार होने के बाद भी स्टार नहीं था, सेवक था। वो सेवा करता था ऑडियंस की, ऑडियंस को ना नहीं बोल पाया, इसके लिए उसने ज़िंदगी दे दी अपनी। ये सबसे बड़ी बात मुझे लगती है। अच्छे से करें।
आपको खौफ नहीं आता कि बाज़ार क्या कहेगा, फिल्म चलेगी नहीं चलेगी, या वो जो टैग है?
ये तो किसी को नहीं पता होता यार, ये तो किसी को नहीं पता होता। मेरी कुछ फिल्में नहीं भी चली हैं, कुछ फिल्में चली भी हैं। जो मुझे पसंद आ रहा है शायद दूसरों को भी पसंद आए, जो मुझे ही नहीं पसंद आ रहा है ना वो किसी को नहीं पसंद आएगा। ऑडियंस को हमेशा ही नया चाहिए होता है, क्योंकि मुझे भी एज एन ऑडियंस नया चाहिए एंड एज ए डायरेक्टर भी नया चाहिए। और उसके अलावा ना देखिए, मैं मार्केट की रिस्पेक्ट करता हूँ। हर आर्ट जो है ना उसकी एक कीमत भी होती है, वो कीमत प्राप्त होनी चाहिए, ऑडियंस को पसंद भी आना चाहिए, ये भी मैं जानता हूँ। बट I think her artist को ना थोड़ा सा बेशरम भी होना चाहिए। उसका कमिटमेंट बाज़ार से नहीं होता है, एक आर्टिस्ट का कमिटमेंट ऑडियंस से होता है। तो मैं ज़्यादा रूल्स से ज़्यादा ऑडियंस की एक एक जो एक सेंस है ना कि मुझे लगता है कि शायद ये पसंद आएगा, उस तरह से सोचता हूँ।
वो बेपरवाही, वो साफ गोई कहाँ से लाते हैं कि अपनी फ़िल्मों को भी क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं और ये बोल सकते हैं जो इतनी चली हुई हैं, जब we met जैसी फ़िल्म या रॉक स्टार जैसी फ़िल्म की उसमें डिफेक्ट्स निकाल सकते हो।
देखिए क्या होता है ना सर कि जब आप इंटरव्यू देते हैं ना, वही एक वक्त होता है जब आपने आप अपनी पुरानी फ़िल्मों के बारे में सोचते हैं। उस वक्त भी अगर मैं झूठ बोलूँ ना तो मैं आपको इम्प्रेस कर दूंगा, बट अपने आप को कंफ्यूज कर दूंगा। बिकॉज़ हर आदमी जो कभी, जब मैं दूसरों की बात नहीं कर रहा, जब मैं झूठ बोलता हूँ ना तो मैं उन उस झूठ को ना धीरे धीरे बिलीव करने लगता हूँ। मुझे बेहतर फिल्में बनानी है, ये मैं जानता हूँ, मैं कोशिश करूँगा। तो इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि मैंने जो काम किया है ना उसका खुद एक एनालाइज एनालिसिस मैं सच्चाई से करूँ।
चमकीला में सबसे बड़ा चैलेंज क्या था?
um, सबसे बड़ा चैलेंज यही था यार कि वो पंजाबी सिंगर पे हिंदी फिल्म कैसे बना बनाए।
एक अलग फ़िलॉसफी भी आपकी फ़िल्मों में दिखती है, बहुत ज़्यादा आप फ़िलॉसफी और पढ़ने, रूमी, सूफीज़म, ये सबसे प्रभावित रहते हैं।
आई थिंक ज़्यादातर हिंदुस्तानी लोग जो होते हैं ना वो थोड़े बहुत फिलोसॉफिकल होते ही हैं। मैंने तो अशिक्षित किसानों को भी देख देखा है बोलते हुए गांव के अंदर के कण कण में भगवान है, इस तरह की बातें। तो मैं भी थोड़ा प्रभावित हूँ। मैं एक्चुअली भगवत गीता से बहुत प्रभावित रहा हूँ बचपन से। और उस एक चीज़ आप पढ़ लो इस तरह की ना तो फिर बहुत सारी जो फिलोसॉफिकल चीज़ें हो जाती है ना, आप उसको एज अ स्पॉन्ज अब्जॉर्ब करना शुरू कर देते हो।
चाहे वो अमर सिंह चमकीला की बात करूँ या सोचा ना था से लेके अभी तक देखें, एक अलग तरह का विरह एक पीड़ा है, पेन है, वो जुदाई है। आ, बहुत सारी फ़िल्मों में तो मिलते भी नहीं हैं जो हमारे, जो आपके मेन प्रोटैगनिस्ट और जो हीरो हीरोइन है वो, आ, ये क्यों है ऐसा?
बिरहा जो है ना, बहुत सारे लोग ऐसा भी कहते हैं कि बिरहा is the default setting of human emotion. जैसे कि अभी आप रूमी की बात कर रहे थे, गुरु गोबिंद सिंह जी थे, ये लोग हमेशा ये कहते थे कि उससे जुदाई क्या बिरहा है इस दुनिया में।
और अगर अभी जैसे इम्तियाज़ आप सोच रहे हैं कि राधा कृष्ण हम दुआ भी कर रहे हैं कि बने, किन को कास्ट करना चाहोगे?
अरे यार वो नहीं, कास्ट का भी बहुत मुश्किल है। कास्ट तो एक अलग ही चैप्टर है अभी। और जब मैं कहानी लिख रहा होता हूँ ना तो मैं कास्ट नहीं सोचता हूँ। कहानी लिख लेने के बाद जब डिसाइड हो जाता है कि क्या स्क्रीन प्ले होगा तब मैं कास्ट।
रोमियो जूलियट, राधा कृष्णा, इन सब की लव स्टोरीज ज़्यादा प्रभावित करती है।
हाँ, राधा और कृष्णा की।
और उसमें मैंने सुना कि आप कभी फिल्म भी बनाना चाह रहे हैं।
मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ, जैसा कि आपने देखा होगा यहाँ पर आ, कहीं पर एक राधा और कृष्ण का बहुत ही अच्छा एक फ्रेम भी है जो शायद यहाँ कहीं हिल गया है, वो देखिए वहाँ पर है, आप उसकी अलग से शॉट ले सकते हैं। उसमें देखिए वो जो कलर है ना कृष्ण का, वो जामुनी कलर है। ये ये रंग हमने पढ़ा है शास्त्रों में कि जामुनी कलर था उनका। तो हम देखिए दुआ कीजिए कि ऐसा हो सके कि मैं ऐसी कोई फिल्म बना सकूं, मगर उसके लिए मुझे अपने अंदर बहुत सारी क्षमता पैदा करनी पड़ेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो डाउनलोड करें Dainik Bhaskar ऐप।